ना कोई राजा ना कोई रानी दिल कहता है दिल की जबानी सुनो कहानी सुनो कहानी ना कोई राजा ना कोई रानी थोड़ा सा आकाश घुला है थोड़ी सी माती घुली है जीते जाते इनसानों की मध्धम सांसों की बोली है महका महका आपका पॉनी सुनो कहानी सुनो कहानी जान जान बाज़ी ना कर दो कर दो कर दो आफ है दादी चन्ट हो गया चन्ट दादी दादी क्या हो गया रहे चांद हो गया, कर इद है न, ओहो, कर इद है, कर इद है, कर इद है खरवाना तो कब का चला गया, जवान बेटे को हैजे ने छीन लिया पिछले बरस पफू उसके घम में मर गई, अब ये इद किसके लिए आई है क्या करेगी ये जनम चली इसीद का हूँ कर दो वो इस रहार है हूँ कर में कर दो द्किताए जोहार है और घर में खाक उड़ रही है ना शक्कर है ना सिवयां अकेली होती तो सबर कर लेती पच्चे को कैसे समझांगे दादी ओ दादी चांद रात की बधाई हो दादी अरे रामकली कैसा चांद और कैसी चांद रात मेरे चांद को तो हैसे ने मिट्टी में सुला दिया अरे सुकर करो दादी तुम्री गोदमा तुम्रे पूत की निसान ही तो है हाँ हामित के कारण ही तो सिंदा हूँ पूल कैसे आना हुआ हामित के लिए रोज एक पैसे का दूद ले थो पूछे आयरहन कि दूद अब बंद तो नहीं करेगा है अरे नहीं पंद काहे को करना है अरे उस नन्नी सी जान को खिलाती ही क्या हूँ एक पैसे का दूद भी उसके पेट में नहीं जाएगा तो पलेगा कैसे तब ठीक है अब तक के दूद के छे आने हुई गये हैं हाँ यही बताने आयरहन छे आने हैं हाँ ठीक है ले ले ना ना ही दादी हमका भी जानवर पाले का है अरे जब से सूखा पड़ा है तबहीं से चारे की बड़ी तंगी है जब कल पैसा दोगी तबहीं हम दूद देंगे हाँ अरे ये थो तुमने बड़ी मुश्किल में डाल दिया कुछ कपड़ों के सिलाई करके अठनी कमाई थी छे आने तुम्हें दे दूँगी तो बागी बचेंगे दो आने तो आने में मुहरम तो होता नहीं ही इत कैसे होगी है ये लो अपनी अठनी में से च्छे आने बाकी दो आने वापिस कर दो ये लो दादी हिसाब चुकता अब आएंगे हम कल दूद लेके ठीक है अरे ये हामित पता नहीं कहां चला गया इसे इतनी बाहर का है कि चिराख चलने के बाद घर से बाहर मच जाया कर अब कहां ठूड़ों इसे देख ना से नरब पड जाएगा रात में इतना तेल मत लगाओ कराब हो जाएगा औरे नहीं नहीं तेल लगालो नहीं तो पेर में छाले पड जायेंगे और पेर में काड़ लिया था जूतेयन पिछली साल चम चम करती टो Αई ये देखो क्या ignoring पी आई इस लिए गंदे हाथ मत लगाना कर देखना क्या चमकेगी सूरज में मेरा नया जूता आया है अरह देखू देखू वाज नया है मेरे पास आठ पैसे हैं सबेरे दस पैसी इजी मिलेगी कुम मेला घूमूंगा में भी वारा पैसे लेकर लेकर जाओंगा इजी आओ मेरा मुकाबला कोई नहीं कर पाईगा वीज पेसे बड़े रेशम के रुमान में बांगर आन्ञे एं तेरा जूता कहा है अब भन आंगे और अबभा काये बहुत दुर गएं काम पर मेरे हम्मा ने वीज़ी पैसे दिये यह तेरी अम्मा कितने देगी वह मेरे लिए क्या कर रहा है क्यों मुझ पुडिया को तोख रहे खिलवाता है रे छल घर चल रोटी नहीं को नहीं है क्या दादी तम चलो मैं आता हूँ मुझे भूब नहीं डी भूब नहीं है तब घर चल चरना हम सब एदी का जाएंगे ठीक है अल्ला तुम सबको ईद की खुशिया दिखाए अरे चल हामेद घर चल अंधिरा हो रहा है बेटा ए बेर को भी ले चलना इदगा हां पर ना कर कपड़े बदल कर चलना होगा मैं ना लूंगा पर मैं भी इदगा चलूंगा अरे कौन इदगा जाएगा पागल हुआ है क्या चल घर चल उठ चल दी कर चल दादी आव ना बाते करते हैं आती हूँ बेटा तेरे लिए दो रोटी का जुगाड तो कर लूंग क्या हुआ कुछ नहीं बेटा आयलाः बोल क्या के रहा था क्या हुआ हुआ कुछ नहीं बेटा, हाथ जन गया सबके अबबा आ गए, मेरे अबबा क्यों नहीं आए तेरे अबबा बहुत दूर गए है ना बेटा इतनी दूर क्यों गए की इद पे ही ना सके तेरे लिए बहुत पैसे कमाने है ना कर इद है, मुझे पैसे कौन देगा, क्या अम्मा एगी मैं जो हूँ बेटा, मैं पैसे दूँगी अपने लाल को दादी, तू पैसे देगी मुझे मैं तूँगी पैसे अपने लाल को, यह देगा यह, एक पैसा, दू पैसे, और यह तीन पैसे ठीक है, हूँ अच्छ, अच्छ, अच्छ आमिद, अरे आमिद, जल्दी आओ, यीद का चलना है ना हामिद आता है बेटा, अभी तयार हो रहा है, अभी आ जाएगा बेटा, हामिद अभी छोटा है, सरा उसका ख्याल रखना तुम फिकर मत करो दादी, बिल्कुल फिकर मत करो, वो हमारे साथ रहेगा आमिद, आज आओ, देर हो रही है, आ रहा हूँ, रुक्याओ अरे आमिद, देर हो रही है, जल्दी आओ ना, चलो, चलो अरे पैसे रख लिये हैं या यूही भागा जा रहा है, रख लिये, चलो सुन, भूख लगे तो मिठाई लेकर खा लेना, चलो अरु कररादम चलो भला जगा वापस लाना मेरे बच्य को पणाए rab, आओ, आओ, जबाँ डेखा नुद के निजूत कहूं परता है जुटे दिला तेरा जूता कपड़े का है मेरा चम्रे का है दो रुपे का वाप रे दो रुपे का जूता और क्या अच्छा अब मेरी बात सुनो हम लोग जा रहे हैं ना हाँ तो फिर हम को दूसरों के बाग में चोरी से फल नहीं तोडने चाहिए नहीं तो हमें गुना पड यहां खफा होंगे तो हम अब सीधे इद्गा जाएंगे रास्ते में कहीं ही नहीं रुकेंगे आमीच चले ओ दर्द हो रहा है अब बाको आने दो बताता हूं काटा लगता है कितना दर्द होता है अगली इद पर बिना जूते इद्गा मताना चलो चलते हैं अरांगे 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 अंदर आजाओं चौद्राइन मालकें अरे कॉन? मैं हूँ अमीना आव अमीना आजाओं अंदर सलाम सलाम अमीना आव बैठो बड़े दिनों के बाद आई अमीना एद मुबारक हो आपको एद मुबारक हो हम जनम जलों की क्या एद और क्या शब बारात अरे तेरी बहु तो बड़ी बारीक समया बढ़ती थी जिसे तेवहारी पे उसके हाथ की बटी समया मिल जाती तो जी खुश हो जाता हाँ मालकिन पड़ी कुनी लड़की थी तेरा बेटा तो हैजे में मरा पर तेरी बहु को क्या हो गया था अरे दिनों दिन पीली ही पड़ती चली गई क्या बताओं मालकिन मुकद्री खराब था इस जनम जली रान बेवा का मिया का गम खा गया उसे हां किसमती खराब थी और क्या हामित कहा है उसे नहीं लाई हामिदीद कहा गया है बहुत मना किया माना ही नहीं आई अच्छा अच्छा ये समया ले और बच्चे को पका के खिला दे अच्छा बनाए रखे आपको अच्छा चलती हूं अच्छा सलाम अच्छा आपको प्रोड़ ख़िसे नहीं धींद oppression ये दृही कहा ही नहीं हुदी से लाई और भाइक अपासमेटन के जा आपको में तर्म पूर आप में अखर्द crude प्रत्वेल क्यावखिट क्याल क्या ख्म तो किस पर बैठेगा नहीं नहीं बैठूंगा अरे बेठ बड़ा मज़ा आता है यह पेसे की तो बात है नहीं बड़ा कंजूसे तु तुर मेला घूमने क्यों आया है तुम लड़ो मैं चला सामने की दुगान पर चलो बैठे अबड़ो मैं अबड़ो मैं आता है यह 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 था मेशिए भाम मेशिए अरे लो न वह एफ लटू खाओगे हैं अरे लो ना अरे लो खालो बड़ी मज़े किये अरे लो ना लो लटू खाओगे हैं ठाइस थाहर।री और गंदा करती है अच्छा कौन कहते हैं किताब में लिखा है मक्खी बैटती है मिठाई पर थी मिना थे नहीं गाँगा कभी नहीं छांग बहुत मेंगा है दोग पेसे का बस हाथ लगा कर दूँगा अरह नहीं बाबा मेला हो जाएगा चलो हम लोग भी खिलोने देखेंगे चलो एक गुबारे वाले एक खंजड़ी कितने की है इन पेसे की है जारा दिखाओ पेले पेसे दो पेले ये लो तीन पेसे और एक मुझे को पी जारा बता मैं भी खंजड़ी बजा कर देख लू है तुम्हें घंड़ी वजाना थोड़ी आति ए तोग लोगे तोड़ूगा नहीं मूरा के देवा अभी नहीं घर पर आके खेलेंगे एक तो मेरे सिपाही जो भी जू करेगा बंड कर देगा थाने में आह वोश्या अगर यह पानी ना दे तो मिया सिपाही और बागिल दोना प्यासे मर जाएं करें लाकी आप वा अस्सलाम अलेकूं जीते रहो कहां से आरा है यह इद गाह से आरां भुआ नमास खत्म हो गई क्या हां हो गई क्यों क्या बात है अमित नहीं लोटा आप तक वो भी लड़कों के साथ इद गाही गया है लोटों के साथ गया है ना भुआ तो आज आयागा पाउं पाउं मैं तो बेल गाली से आया हूँ ना चलो क्यों वेटा क्या देख रहा है वो यहां तो तो तुमारे काम की कोई भी चीज नहीं है बाईया यह कितने का है यह चीम्टा पाच पैसे का बाईया मेरे पास तो तीन पैसे हैं तीन पैसे कहीं देदो ना तीन पैसे का चिम्टा चल्ड़ा कि यहां मित लोई की दुकान पर क्या कर रहा है कुछ लिया है उसने हां चिपाय हुए है बहुत अकड़ता हुआ रहा है आजा जल्दी आप गर चले पठ्था कुछ लिया आतो है हात में अगर तू दोड़कर नहीं आता तो तुझे पकड़वाने क्लिए अपने सिपाई भेजता है यह देख मैं तुम्हारे सिपाई से अब नहीं ड़ता क्यों जानते हो मैंने कौन से खिलोना खरीदा है दिखा आज दिखाना आ रुस्ट मेहंद् tease मेरे पास रूस्ट मेहंद्धै यह रहा मेरा रुस्ट Mitch यह दल्ए यह भी कोई एक हाथ में टांग कहीं पढ़ी होगी और आज कहीं अच्छा बहुत से की मस्तवारों मेरा वकील हर दम कानून जी किदा उपने पास अगता है अदालत न खड़ा कर देगा तुम्हारे चिम्टे को अरे जाओ वकील साब के पेट में ऐसा छेट करेगा ये चिम्टा कि सारा कानून बाहर आ जाएगा बच्चू हामिद बात तो सही क्या रहा है इसका खिरोना तो लोई का है हाँ ये तो है इतने का लिया दुकान दार तो पास पैसे मांग रहा था पर मैंने तीन पैसे महीं ले कंदे पर रखो तो बंदूग यू बजाओ तो मंजीरा मैं हाथ में लेकर देख सकता हूं नहीं तु मेरा बिष्टी देख ले हैं आमित्या खिलोना सच मानों दमदार है अरे नहीं मैं तो ऐसे ही कह रहा था तुम सब के खिलोनों के आगी ये कुछ भी नहीं ये इतने प् अब रुक जाओ मोसीन सिपाई और बकील आ गये तुम इदर पानी छिड़क वालो चला भिष्टी पानी छिड़को सिपाई इदिगा से घर तक ले आए अभी गस्त पर पहरा देने भी निकलेंगे हां महमूद आवाज लगाओ सोने वाले जाकते रहो सोने वाले जाकते रहो महमूद भाई लगता है वो अपने बखिल सापकी बारी है अपना रुस्त में इंदे नहीं तो चकता मैं चलता हूँ दादी अरे किपने देर लगा दी तुने देर कहां लगाई दादी तीन कोस दोड़ा चला आ रहा हूँ सुबा बिना कुछ खाय पिये भाग गया था वहां कुछ खाया क्या खाता क्यूं मेले में तो पेड़े परफी सब कुछ मिल रहा होगा मिठाई तो मेरी मा लाए कि एक दिन तब पेड़ भर कर खालूंगा तो कोई खिलोना लाया खिलोना हां लिया तो है दिखा मुझे अरे दिखा न यह देखो अरे यह क्या उठा लाया तू चुमता है दादी तो इस दीवाने को देखो ऐ मेरे खुदा अरे इसका क्या करेगा तू बोल क्या करेगा तू दादी यह रुस्तम है आग से भी नहीं डरता अरे भाड में जाये तिरा रुस्तम मैंने अपना दिल मारकर क्या तुझे पैसे इसलिए दिये थे कि इस बेकार के लोहे पर खर्च कराया बोल कितने का है यह तीन पैसे का क्या तीन पैसे का हरे नालाइक सारे पैसे इस बेकार के लौहे पर खर्च कराया दादी सिस्मठेवाले की dukoz Research याद आ गया था क्या याद आ गया था कि हिए कि तुम्हारे पाँ सक नहीं रोटी पकाती है तो तुम्हारी उंग्लिया जल जाती है जिए और आप चुल करा वेडाए lucky ऽंहीन जालेंगी तो इद का से अपने सारी पैसो के बदले मुझ पुडिया के लिए चिंटा लेग रहा है मेरे लाल, मेरे कलीजी के टुकड़े, मेरा बच्चा मैं तुष्पे सत के जाओ, मेरा बेटा ना कोई राजा, ना कोई रानी, दिल कहता है, दिल की जवानी सुनो कहानी, सुनो कहानी, ना कोई राजा, ना कोई रानी